गुड इवनेंग कैंसर ये नाम सुनकर सभी डर जाते हैं मैं भी डर गई थी मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा था इतनी आक्टिव और हेल्दी होने के बावजूद मुझे कैंसर डिटेक्ट हुआ दो साल पहले मुझे ब्रेस कैंसर डिटेक्ट हुआ मेरी सरजरी हुई डोक्टर ने कहा सरजरी के बाद मुझे आज कैमो थेरेपी और पच्छीस बार रेडियेशन लेना पड़ेगा साथ साथ कैमो थेरेपी के साइड इफेक्स भी बताए जैसे उल्टिया होना हातों में सुजन मुँ में छाले पड़ना वीक्नेस होना लूज मोशन होना भूप ना लगना क्योंकि हम इस कंपनी से जुड़े होए थे मुझे पता था कि ये प्रोड़स कितने पाफुल है मैं अलोगेरा जैल प्रोमिस्टीन पावर नेचर मिन गालिक थाइं बी प्रोपलेस बी पोलन लाइसियम प्लास फिल्ज ओफ ग्रीन एब्जॉबन सी रॉयल जैली हानी और अल्ट्रा प्रोटीन पावडर ले रही थी इसलिए मुझे कैमो के दर्मियान कोई साइड इफेक्स नहीं हुए ना मेरे मूँ में छाले पड़े ना मेरे हाथ सुझे मेरा वरजन भी बड़ा रेडीशन के टाइम जिस भाग में रेडीशन दिया जाता है वो भाग काला पर जाता है मैंने रेडीशन के वक्त होने से पहले और उसके बाद आलोवेरा जैली लगाना शुरू किया मेरी तवचा में कभी काली नहीं पड़ी गए मैने ही सब टेस्ट कर राए, सब रिपोर्ट्स नॉर्मल आए बीमारी से आदमी फाइनेंशली, फिजिकली, मेंटली ड्रेन आउट हो जाते है ऐसे समय में परिवार का साथ होना बहुत ज़रूरी है मैं खुश नसीब हूँ कि उस समय मेरे साथ मेरे साथ ससूर, मेरे माता, पिता, मेरे पती, मेरे बच्चे और दोस्तों का सपोर्ट मिला जिस तरह मनुज गाइकवार सर एक स्ट्रॉंग पिलर बनके हमें एफलबी बिजनस में साथ दिया उसी तरह, जब उन्हें पता चला मेरे हैल्थ के बारे में, उन्होंने कुछ डिस्ट्रिबिटर के सायता के साथ, मेरे पती जैज के हाथ से प्रडॉक्स बिजवाते थे ऐसे डिस्ट्रिबिटर का नाम लेना चाहूंगी मिस्टर मनोज गाइकवर सर्भ, नाना साइब, मनीशा सोनाव में, सुनील तांबे, मैश शाद, संतोज गाड़े गाउंकर, अमीर अली जेथा, चंद्रा शेथी, राजीव मेहता, श्रीफात पड़के, बरक्ष्या, कमलेश पांत्री, फ्लॉसी और वॉल्टर फंडांडेस, विक्रम सोनी और रुपेश सोनी, मैं इन सभी द्रिस्टुबिटर को का अबार मानती हूँ, मैं तहे दिल से, फॉरेवर प्रोड़क्स की, रेक्स मॉन से, दन्यवाद देती हूँ, कि वो ये कंपने, इतनी बैटीन कंपनी, और इतनी अच्छे प्रोड़क्स, बनाए, साथ ही, सर अमर्जीत उबी, कुछ दन्यवाद देती हूँ, कि वो ये कंपनी बारत में लाए, मैं दन्यवाद करती हूँ, निकिता मैडम, शर्मिला मैडम, और पुरे स्टाफ की, थैंक य।